Namskar dosto, मैं समीर आप सभी का अपने ही YouTube channel digital power में हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे कि पंचायत चुनाव में चुनाव चिन्ह आवंटित कैसे किया जाता है, यानी किसी उम्मीदवार को पंचायत चिन्ह कैसे दिया जाता है कि किस उम्मीदवार को कौन सा चुनाव चिन्ह दिया गया है, इसका आवंटन कैसे किया जाता है, किस प्रकार किया जाता है, आपको स्टेप बाय स्टेप में इस वीडियो में बताने वाला हूं। चाहे वो मुखिया, वार्ड सदस्य, पंच, सरपंच, पंचायत समिति, जिला पार्षद, यानी किसी भी प्रकार के यहाँ पंच निर्वाचन जो होता है, यानी आम चुनाव, पंचायत आम चुनाव में आवंटन के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने अपना पश्चिम चंपारण का आपको बता रहा हूँ। पश्चिम चंपारण ये ऑल ओवर बिहार में लागू होगा, जहाँ भी पंचायत चुनाव होना शुरू हुआ है। बता दें कि सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं, उसके बाद मैं तरीका बताऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक नंबर में अजरुन नेसा मोतियों की माला छाप, दो नंबर में अतहर हुसैन ढोलक छाप, तीन नंबर में फक, फखरुल हसन इनको कलम दवात, चार नंबर में मोहम्मद जावेद टेम्पू छाप। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक नज़र मोतियों की माला छाप इनको मिला हुआ है। तो मैं इसको थोड़ा सा नीचे कर दूं। यहाँ पे देखते हैं, एक नंबर मोतियों का माला, दो नंबर में ढोलक, तीन नंबर में कलम और दवात और चार नंबर में टेम्पू रखा गया है। आवंटित कैसे किया जाता है, वितरण कैसे किया जाता है, किस कैंडिडेट को कौन कौन सा चुनाव चिन्ह दिया जाता है, उस पर हम आगे बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे दूसरी जो यहाँ पे पेज देख सकते हैं, ग्राम पंचायत के सदस्य यानी वार्ड सदस्य जिनको बोलते हैं, उनके लिए यहाँ पे देख सकते हैं पश्चिम चंपारण के ही है जो इम्तियाज अहमद गेहूं का बात एक नंबर पे है, दो नंबर पे यहाँ पे कमीउल्ला, यहाँ पे देख सकते हैं पीपल का पत्ता, तीन नंबर में घड़ा छाप ये देख सकते हैं यहाँ पे मोहम्मद वजीर, ठीक है फ्रेंड्स, तो इनको घड़ा छाप मिला गया। आखिर कैसे वितरण किया जाता है चुनाव चिन्ह कि किस कैंडिडेट को कौन सा चुनाव चिन्ह देना है, इसके लिए यहाँ पे हम बता दें फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन फैक्टर अपनाए जाते हैं। नंबर वन में आपको पहले आओ और पहले पाओ, ये फैक्टर अपनाया जाता है। दूसरा फैक्टर दूसरा फैक्टर होता है कि अगर नाम का अगर एक ही दिन अगर मान लीजिए दो कैंडिडेट आ गए या पांच कैंडिडेट आवेदन कर दिए, नॉमिनेशन कर दिए, तो यहाँ पे उनके नाम का स्पेलिंग देखा जाता है, यानी अल्फाबेट अल्फाबेट देखा जाता है।
अब उसके बाद होती है कि अगर मान लीजिए दोनों अल्फ़ाबेट ए ही से आ गए या बी से आ गए या सी से आ गए, तो तीसरा फैक्टर यहाँ पे जो लगाया जाता है वो होता है फ्रेंड्स यहाँ पे उनके ईयर का, यानी उनके जन्म वर्ष का। बस तीन फैक्टर पे ही चुनाव चिन्ह आवंटित किए जाते हैं। मैं आपको तीनों प्रतीक के लिए यहाँ पे डिक्लेरेशन के साथ यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि आप कैसे गेस कर सकते हैं कि 100% यही चुनाव चिन्ह इस व्यक्ति को मिलने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, तीनों फैक्टर मैंने यहाँ पे बता दिया है। सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं मुखिया का ही लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि इन्हों, इनका नाम है अजरुन नेसा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अजरुन नेसा की यहाँ पे देख सकते हैं ए से शुरू हुआ और यहाँ पे देख सकते हैं अजहर हुसैन ए भी ए से शुरू हुआ, यानी एक समय में यहाँ पे दो कैंडिडेट हो गए। ठीक है फ्रेंड्स, तो ए से हो गया, यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट काम किया। अब इनको जो आवंटन किया गया होगा वो यहाँ पे इनका जो हो सकता है कि इनका जो आवेदन पहले आया होगा तो इनको एक नंबर मिल गया, और इनका आवेदन जो होगा बाद में अगर कल आया होगा परसों आया होगा तो इनको दो नंबर पे चुनाव चिन्ह मिल गया। यहाँ पे अल्फाबेट आप ध्यान से देखिएगा, ए, ए और एफ। मैं इसको साइड में थोड़ा यहाँ पे लिख दूं। यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट का नाम है उनका फर्स्ट अक्षर यहाँ पे ए, ए, एफ और एम। आप यहाँ पे समझ जाइएगा कि कैसे वितरण किया जाता है। देख सकते हैं यहाँ पे इनकी जो यहाँ पे तीन फैक्टर मैंने यहाँ पे बताया गया कि पहले आओ पहले पाओ। दूसरा फैक्टर मैंने बताया कि जो यहाँ पे नॉमिनेशन, यानी मान लीजिए उनका जो नॉमिनेशन किए हैं नाम के स्पेलिंग के अनुसार, और तीसरा जो फैक्टर बताए हैं वो उनके डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से, यानी अगर सेम पाया जाता है तो। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे नाम का स्पेलिंग सेम है, लेकिन हो सकता है कि जो यहाँ पे पहले आवेदन किए होंगे और ये बाद में आवेदन किए होंगे तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। इनको पहले मिल गया होगा और इनको बाद में मिला होगा। अगर स्पेलिंग की बात कर ले तो करेक्ट जा रहा है। अगर बात कर ले उनके नॉमिनेशन की तो हमको तो पता नहीं है भाई कि नॉमिनेशन का जो इनका नाम है वो सेम है, लेकिन नॉमिनेशन जो बाद में किए हैं पहले किए हो, लेकिन यहाँ पे तीसरा फैक्टर इनको अप्लाई करने का इन पे मौका मिला होगा तो उनके ईयर का यहाँ पे अप्लाई किया गया होगा। बाकी सब में यहाँ पे देख सकते हैं एफ जो है तो इनको एफ का है तो तीन नंबर पे है तो तीन नंबर पे इनका नॉमिनेशन हुआ होगा या बाद में हुआ होगा, तो यहाँ पे एफ वाले को कलम और दवात मिल गया होगा। इस तरह यहाँ पे आप देख सकते हैं ward सदस्य के जो सरपंच होते हैं, सॉरी फ्रेंड्स वार्ड सदस्य जो होते हैं, देख सकते हैं जो यहाँ पे वार्ड सदस्य की जो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं तो इनके आप देख सकते हैं यहाँ पे आई के एम आर और यहाँ पे इनका भी आर है, यानी आई ठीक है फ्रेंड्स, यानी आई के एम आर और आर है, इनको आवंटित किया गया है। तो आई वालों को गारंटी है कि ये आवेदन पहले किए होंगे या जब आवेदन पहले नहीं किए होंगे तो भी यहाँ पे इनको जो आई वाला मिला होगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये आवेदन पहले किए होंगे तो गारंटी इनको आई मिला होगा। उसके बाद यहाँ पे जो या जो बाद में आवेदन किए होंगे उनका दो नंबर। इसका मैं पुख्ता एक सबूत आपको दिखा देना हूँ। सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करना होगा। मैं आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन करके दिखाता हूँ और डाउनलोड करने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ कि आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं। इसके लिए मैं इसको कैंसिल कर दूं और आपको आते हैं हम होम पेज पे। होम पेज पे आने के बाद आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है। वेबसाइट का लिंक जो होगा वो आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वेबसाइट पे आने के बाद वेबसाइट पे आ जाइएगा, यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना है, नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा देखने के लिए कि नो योर कैंडिडेट। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, नो योर कैंडिडेट, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। इसको भी आपको यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, कुछ इस तरह से ओपन होगा, लेकिन आप इसको थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप साइड कीजिएगा तो जो डेस्कटॉप की तरह ओपन हो जाएगा। यहाँ से किस पद के लिए आप देखना चाहते हैं कि कितने कैंडिडेट नॉमिनेशन किए हैं, पद सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ से आप किस जिला का देखना चाहते हैं, जिला सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ से किस प्रखंड के लिए और यहाँ से आपको किस पंचायत के लिए देखना चाहते हैं सेलेक्ट कीजिएगा और शो पे क्लिक कीजिएगा। जितने भी व्यक्ति का नॉमिनेशन हुआ होगा वो यहाँ पे आपको नीचे शो किया जाएगा। और यहाँ आप देख सकते हैं कुल दस व्यक्ति ने नॉमिनेशन किया, जिसमें एक ने वापस ले लिए हैं, तो चुनाव लड़ने वाले नौ अभ्यर्थी बचे हुए हैं। यहाँ पे चुनाव लड़ने वाले जो संख्या आप नौ दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई दे देगा कि कौन कौन से व्यक्ति ने आवेदन किया है। यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसको रख लीजिएगा। आइएगा फिर से आपको होम पेज पे। होम पेज पे आपको आने के बाद फिर से आपको वही प्रक्रिया करना है, लेकिन यहाँ पे थोड़ी सी चेंजिंग है। चेंजिंग है या फिर यहाँ पे देख सकते हैं, फिर से आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है तो आपको मिलेगा कैंडिडेट हैंडल बुक, यानी नॉमिनेशन का जो चुनाव चिन्ह होता है वो चुनाव चिन्ह नॉमिनेशन, इसको मैंने डाउनलोड कर रखा है, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद इसको ओपन कीजिएगा तो आपके सामने इस तरह के पेज ओपन होगा। यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल 110 पेज होगा। पेज का शुरू जो होगा अक्षर यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको दिखा दूं, नहीं तो आप कहिएगा भाई अपने आप से आप लिख के रखे हुए हैं, तो इतनी भाई मेहनत नहीं कर सकता मैं कि मैं एक 110 पेज बना सकूं। यहाँ आप देख सकते हैं पंचायत आम निर्वाचन अभ्यर्थी पुस्तिका। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरह आप देख लीजिएगा। और आइएगा आप पेज नंबर 26 पे, जैसा कि मैंने आपको ओपन करके रखा था।
पेज नंबर 26 ए रहा। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रतीक आवंटन तो कैसे किया जाता है, तो यहाँ पे थोड़ा मैं इसको जूम करूंगा थोड़ा सा और, और यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं कि निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों की सूची के क्रमांक एक, जैसा कि मैंने बताया कि अभ्यर्थी को उसी श्रेणी के निर्धारित प्रतीकों की सूची के क्रमांक एक दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यानी जो एक नंबर पे आएंगे उनको जो प्रतीक चिन्ह का एक नंबर दे दिया जाएगा, जो दो नंबर पे आएंगे उनको सूची का दो नंबर दे दिया जाएगा और जो तीन नंबर पे आएंगे उनको तीन नंबर का दे दिया जाएगा। लेकिन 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 जो अभ्यर्थी, मान लीजिए इसमें बीस प्रतीक चिन्ह है, छत्तीस प्रतीक चिन्ह है, अगर इससे ज़्यादा अभ्यर्थी आवेदन करते हैं तो इसके लिए बताया गया है कि यदि किसी पद के लिए अभ्यर्थियों की संख्या उस श्रेणी के निर्धारित प्रतीक की संख्या से अधिक है तो वैसी स्थिति में जो यहाँ पे सुरक्षित रखा गया है पद, सॉरी फ्रेंड्स, जो सुरक्षित रखा गया है नॉमिनेशन चिन्ह यानी चुनाव चिन्ह, उसमें से यहाँ पे क्रम संख्या को बढ़ा के और उनको निर्धारित कर दिया जाएगा, आवंटित कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको दोनों तरीका यहाँ पे बता दिया है। एक आप कैसे चेक कर सकते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से मैंने आपको बताने का प्रयास किया है।
वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, वंदे मातरम।